नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। अस्थमा,किडनी, लीवर, कोलेस्ट्रॉल से लेकर डायबिटीज तक आम के पत्तों से करें सभी प्रॉब्लम को घर पर दूर। दोस्तों, आम खाना सेहत के लिए बहुत अधिक फायदेमंद होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसके पत्ते भी सेहत से जुड़ी बहुत सारी प्रॉब्लम को दूर करने में हमारी मदद करते हैं। एंटीऑक्सीडेंट, प्रोटीन, विटामिन ए, बी और सी के गुणों से भरपूर आम के पत्तों का सही इस्तेमाल ब्लड प्रैशर से लेकर डायबिटीज तक की समस्याओं को दूर करने में बहुत अधिक कारगर है। आम तो गर्मियों में मिलता है, लेकिन आप इसके पत्तों का इस्तेमाल किसी भी मौसम में कर सकते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि किस तरह आम के पत्तों का सेवन सेहत से जुड़ी बहुत सारी प्रॉब्लम को दूर करने का काम करता है। इस तरह करें आम की पत्तियों का इस्तेमाल। दोस्तों, आम की पत्तियों का प्रयोग कई तरह से आप कर सकते हैं। आम की पत्तियों को धोकर इसे छोटे टुकड़ों में काटकर अच्छी तरह चबा चबा कर खाएं। आम की पत्तियों को पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट उस पानी को पिएं और उन पत्तियों को भी खा लें। इसके अलावा आम की पत्तियों को धूप में सुखाकर पाउडर बना लें। रोजाना खाली पेट इस पाउडर को पानी में मिलाकर पीने से भी बहुत अधिक फायदा होता है। इनमें से आप किसी भी रूप में आम की पत्तियों का प्रयोग कर सकते हैं, आपको सेम फायदे मिलेंगे। तो आइए दोस्तों, अब जानते हैं आम की पत्तियों के चमत्कारी फायदों के बारे में कि किन-किन बीमारियों में ये रामबाण की तरह काम करता है। ब्लड प्रैशर की समस्या, लो या हाई ब्लड प्रैशर दोनों ही सेहत के लिए खतरनाक हैं। ऐसे में आप ब्लड प्रैशर को कंट्रोल करने के लिए आम की पत्तियों का सेवन कर सकते हैं। आम के पत्तों में मौजूद हाइपोग्लाइसेमिक से शरीर में ब्लड शुगर नियंत्रण में रहता है। इसके पत्तों में मौजूद अर्क शरीर में इंसुलिन और ग्लूकोज को बढ़ने से रोकता है। इसके पत्तों का हर रोज सुबह खाली पेट पानी पीने से शुगर नहीं बढ़ती। अस्थमा की समस्या, आम की ताज़ा पत्तियों को लें और फिर इनका काढ़ा बना लें। इसमें शहद मिलाकर रोज एक बार इस काढ़े का सेवन करें। रोजाना इसकी पत्तियों का काढ़ा पीने से आपकी अस्थमा की समस्या दूर हो जाएगी। शुगर को करें कंट्रोल। अगर आपको डायबिटीज है तो इसकी पत्तियों की मदद से आप शुगर को कंट्रोल में रख सकते हैं। इसके लिए आम की पत्तियों के चूर्ण को एक चम्मच पानी के साथ पिएं। इससे आपकी शुगर हमेशा के लिए कंट्रोल में रहेगी। त्वचा के जल जाने पर, कई बार किचन में काम करते समय हाथ पैर जल जाते हैं। ऐसे में आम, आम की पत्तियों को लें और उन्हें उनसे राख को तैयार करें। अब आप इस राख को जले स्थान पर लगाएं। इससे आग से हो रही जलन ठीक होगी और आपका दर्द भी नहीं होगा। hichki दूर करने में मददगार। अगर आपको लगातार hichki आ रही है तो आम के पत्तों को पानी में उबालकर उसे गुनगुना करके गरारे करें। ऐसे करने से आपकी hichki बंद हो जाएगी। किडनी की पथरी, आम की पत्तियों से किडनी और गुर्दे की पथरी दूर होती है।
इसके अलावा यह किडनी और लीवर को स्वस्थ बनाने का काम करती है। इसके अलावा रोजाना आम की पत्तियों से बने पाउडर को पानी के साथ पीने से पथरी की समस्या ठीक हो जाती है। कोलेस्ट्रॉल को करे कंट्रोल। शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ने से दिल को बहुत अधिक नुकसान होता है। इसको कंट्रोल में रखने के लिए दवाइयों की जगह आम की पत्तियों का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा यह दिल की धमनियों को भी सही काम करने में मदद करता है। पेट की समस्या, इससे पेट से संबंधित सभी प्रकार की समस्याएं दूर होती हैं। आम के पत्तों को रात भर पानी में भिगोकर रखें और सुबह छानकर इस पानी को पीने से पेट की सारी गंदगी दूर हो जाती है। नियमित रूप से इसका सेवन करने से पेट में किसी तरह की कोई समस्या नहीं होती। और दोस्तों, यह तो आप भली भांति जानते हैं कि हमारा पेट ही सौ से ज़्यादा बीमारियों को जन्म देता है और अगर हमारा पेट सही रहेगा तो हम बहुत सारी बीमारियों से बचे रहेंगे। तो दोस्तों, आप भी आम की पत्तियों का सेवन करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचे रह सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।